प्यारे बच्चों, सुप्रभात। आज हम कक्षा आठवीं विषय Sanskrit रुचिरा भाग तीन। उप विषय है हमारा शब्द रूप व पाठ पाँच प्रदत्त कार्य। प्यारे बच्चों, आज हम अपनी पाठ्य पुस्तक Sanskrit रुचिरा भाग तीन से शब्द रूप पढ़ेंगे। आज हम अपना व्याख्यान एक करेंगे। इस व्याख्यान में शब्द रूप क्या होते हैं, किस प्रकार इनके द्वारा अनुवाद किया जाता है, Sanskrit में इनका क्या महत्व है, यह सब हम अपना व्याख्यान एक में पढ़ेंगे। सबसे पहले बेटा, मैं आपको शब्द रूप क्या होते हैं, सर्वनाम शब्द रूप के बारे में जानकारी दूँगी। अब सर्वनाम शब्द का अर्थ है सबका नाम। सर्वनाम शब्द का अर्थ है सबका नाम, अर्थात वे शब्द जो सब नामों अथवा संज्ञाओं के स्थान पर प्रयुक्त होते हैं। प्रयुक्त होते हैं यानी बोले जाते हैं, उन्हें सर्वनाम कहते हैं। प्यारे बच्चों, आपको ज्ञात है कि सर्वनाम का प्रयोग हम कहाँ पर करते हैं, अर्थात संज्ञा के स्थान पर जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें सर्वनाम कहते हैं। आज का हमारा उपविषय भी सर्वनाम शब्द रूप है, उसी से संबंधित हम जानकारी प्राप्त कर रहे हैं। जैसे मैं, मैं को हम Sanskrit में अहम कहते हैं, मैं को हम अहम कहते हैं, तू को त्वम कहते हैं, वह, सह, वे, ते, हम वयम, तुम यूयम। अब ये शब्द हमारे क्या हैं? सर्वनाम शब्द हैं। अब इसी प्रकार से यहाँ पर मैंने एक, दो, तीन यानी तीन चार पंक्तियाँ ली हैं। उन्हीं पंक्तियों के माध्यम से मैं आपको सर्वनाम शब्द की जानकारी दूंगी। एक ही नाम अथवा संज्ञा शब्द को बार-बार दोहराने से बचने के लिए वाक्यों में सर्वनाम शब्दों का प्रयोग किया जाता, जैसे राम मम प्रियम मित्रम अस्ति, राम मेरा प्यारा मित्र है।
रामः आदर्शः छात्रः अस्ति। राम आदर्श छात्र है। रामः पठने भाषणे अति निपुणः अस्ति। राम पढ़ने भाषण में अति निपुण है। बच्चों, यहाँ पर मैंने राम के उदाहरण के साथ तीन पंक्तियाँ लिखी। अब नीचे मैंने उसी प्रकार से तीन पंक्तियाँ लिखी हैं, लेकिन अंतर स्पष्ट है। देखते हैं। रामः मम प्रियम मित्रम अस्ति। राम मेरा प्यारा मित्र है। सः आदर्शः छात्रः अस्ति। वह आदर्श छात्र है। सः पठने भाषणे अति निपुणः अस्ति। वह पढ़ने में, भाषण में अति निपुण है। अब आप स्वयं देखिए कि पहली पंक्तियों में और दूसरी पंक्तियों में क्या अंतर है। अर्थात पहली जो पंक्तियाँ हैं, उन पंक्तियों में मैंने राम शब्द को बार बार लिया है। रामः मम प्रियं मित्रम् अस्ति, रामः आदर्शः छात्रः अस्ति, रामः पठने भाषणे अति निपुणः अस्ति। बच्चों, भाषा की दृष्टि से यह हमारे वाक्य यानी व्याकरण की जो दृष्टि है उससे बिल्कुल सही है, लेकिन राम शब्द के स्थान पर हमें सर्वनाम शब्दों का प्रयोग करके राम की पुनरावृत्ति को रोक दिया है। अर्थात जब हम राम शब्द को बार बार दोहरा रहे हैं, इससे पढ़ने और सुनने में अजीब सा लग रहा है। दोनों ही हमारी पंक्तियाँ ठीक हैं, लेकिन संज्ञा के स्थान पर जब हमने सर्वनाम शब्द का प्रयोग किया तो क्या हो गया, ये हमारा सर्वनाम Shabd Roop बन गया। अब इसी से संबंधित मैं आज आपके सामने कुछ शब्द रूप लाई हूँ। पहला हमारा किम यानी क शब्द रूप है। किम का अर्थ क्या होता है? किम क्या या कौन। पुल्लिंग शब्द रूप, स्त्रीलिंग शब्द रूप और नपुंसक लिंग शब्द रूप। बच्चों, अब शब्द रूप पढ़ने से पहले यानी विभक्ति वचन कितने होते हैं, अब जो सर्वनाम शब्द रूप हैं, उसमें संबोधन का प्रयोग नहीं किया जाता। प्रथमा विभक्ति से लेकर सप्तमी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। वचन भी हमारे Sanskrit में तीन होते हैं और लिंग भी हमारे Sanskrit में तीन होते हैं। वचन एक वचनम द्विवचनम, बहुवचनम और लिंग पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग। तो इसी प्रकार हमारे Sanskrit में जो शब्द रूप होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं, पुल्लिंग शब्द रूप, स्त्रीलिंग शब्द रूप और नपुंसकलिंग शब्द रूप। अब यहाँ पर जैसा मैंने लिखा कि किम का शब्द रूप, सबसे पहले हम किम का शब्द रूप करेंगे, फिर हम सर्वनाम से संबंधित यानी अस्मद और युष्मद का शब्द रूप करेंगे। प्रथमा विभक्ति है कह, कौ, के। कह यानी एक वचन के लिए, कौ द्विवचन के लिए और के बहुवचन के लिए। द्वितीय विभक्ति है कम, कौ, कान। एक वचनम, द्विवचनम, बहुवचनम। तृतीय विभक्ति केन, काभ्याम, कैः। केन, काभ्याम, कैः। चतुर्थी विभक्ति है कस्मै, यानी चतुर्थी विभक्ति संप्रदान कारक के लिए। कस्मै, काभ्याम, केभ्यः। कस्मात् अपादान कारक। अब कारक आपने पढ़े होंगे, कारक के अनुरूप ही ये हमारे शब्द रूप चलते हैं। कस्मात्, काभ्याम, केभ्यः। षष्ठी विभक्ति है संबंध, का, के, की। कस्य, कयोः, केषाम। सप्तमी विभक्ति है अधिकरण यानी में पर। कस्मिन, कयोः, केषु। कस्मिन, कयोः, केषु। चतुर्थी विभक्ति कस्मै, काभ्याम, केभ्यः। पंचमी विभक्ति कस्मात्, काभ्याम, केभ्यः। षष्ठी विभक्ति कस्य, कयोः, केषाम। सप्तमी विभक्ति कस्मिन, कयोः, केषु। अगला शब्द रूप है किम, स्त्रीलिंग शब्द रूप। अब स्त्रीलिंग शब्द रूप में किस प्रकार इसकी विभक्तियां चलेंगी? प्रथमा विभक्ति है का, के, कहा। का, के, कहा। द्वितीय विभक्ति है काम, के, कहा। काम, के, कहा। तृतीया कया, काभ्याम, काभ्यः। कया, काभ्याम, काभ्य।
चतुर्थी विभक्ति है कस्यै काभ्याम काभ्यः। कस्यै काभ्याम काभ्यः। कस्याः काभ्याम काभ्यः। कस्याः काभ्याम काभ्यः। षष्ठी विभक्ति है कस्याः कयोः कासाम। कस्याः कयोः कासाम। सप्तमी विभक्ति कस्याम कयोः कासु। कस्याम कयोः कासु। बेटा, ये हमारा स्त्रीलिंग शब्द रूप था। अब हमारा नपुंसकलिंग शब्द रूप है किम का। अब नपुंसकलिंग का प्रयोग हम कहाँ पर करते हैं? जैसे कि हिंदी में हमारे दो ही लिंग होते हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। लेकिन Sanskrit में मैंने आपको बताया कि हमारे तीन लिंग होते हैं। पुल्लिंग शब्दों के लिए पुल्लिंग जो पुरुष जाति का बोध कराएं, नपुंसकलिंग किसके लिए? जो निर्जीव वस्तुओं का बोध कराएं, अर्थात ना पुल्लिंग में और ना स्त्रीलिंग में, उन्हें नपुंसकलिंग कहा जाएगा। और स्त्रीलिंग जो स्त्री जाति का बोध कराए। अब यहाँ पर जो हमारा नपुंसकलिंग शब्द रूप है वो पुल्लिंग के शब्द रूप की तरह ही चलता है। इसमें केवल प्रथमा और द्वितीया विभक्ति अलग है। तृतीया से लेकर सप्तमी विभक्ति तक ये ज्यों का त्यों हमारा पुल्लिंग की तरह ही चलेगा। आइए एक बार पढ़ते हैं। प्रथमा विभक्ति किम के कानी, किम के कानी। द्वितीय विभक्ति भी इसी तरह होगी, किम के कानी। तृतीया विभक्ति, अब पुल्लिंग का शब्द रूप अगर आपने याद किया है तो नपुंसकलिंग शब्द रूप आपको याद करने की आवश्यकता नहीं है। केवल प्रथमा और द्वितीया विभक्ति आपको याद करनी है। तृतीया विभक्ति से लेकर सप्तमी विभक्ति तक ये पुल्लिंग के समान ही चलेगा। तृतीया विभक्ति क्या है? केन काभ्याम कही, यानी जो पुल्लिंग का शब्द रूप है उसी की तरह हमारा नपुंसकलिंग की तृतीया विभक्ति से लेकर सप्तमी विभक्ति तक प्रयोग होगा। चतुर्थी विभक्ति कस्मै काभ्याम केभ्यः। पंचमी कस्मात् काभ्याम केभ्यः। षष्ठी कस्य कयोः केषां। सप्तमी कस्मिन् कयोः, केषु। प्यारे बच्चों, हमने देखा कि नपुंसकलिंग शब्द रूप हमारा पुल्लिंग की भांति ही है, केवल प्रथमा और द्वितीय विभक्ति अलग हैं। तृतीया से लेकर सप्तमी विभक्ति तक यह पुल्लिंग के समान ही है। अब हम सर्वनाम शब्द यानी अस्मद, अस्मद का अर्थ है मैं। क्या है? मैं। मैं शब्द रूप को हम दोहराएँगे। प्रथमा विभक्ति है अहम, आवाम, वयम। अहम का प्रयोग एक वचन के लिए, आवाम का प्रयोग दो के लिए और वयम का प्रयोग बहुवचन के लिए। यानी अहम गच्छामि, मैं जाता हूँ, आवाम गच्छावः, हम दो जाते हैं, वयम गच्छामः, हम सभी जाते हैं। अर्थात क्या है? एक वचन के लिए हम अहम का प्रयोग करेंगे, द्विवचन के लिए हम आवाम का प्रयोग करेंगे और बहुवचन के लिए हम वयम का प्रयोग करेंगे। द्वितीय विभक्ति माम, आवाम, अस्मान। माम एक वचन, आवाम द्विवचन और अस्मान बहुवचन। तृतीय विभक्ति मया, आवाभ्याम, अस्माभिः। अब मया मेरे द्वारा, तृतीय विभक्ति साधन होता है यानी के द्वारा, से द्वारा। चतुर्थी विभक्ति मह्यम या मे। मह्यम आवाभ्याम अस्मभ्यम। मह्यम आवाभ्याम अस्मभ्यम। मत आवाभ्याम अस्मत्। मत आवाभ्याम अस्मत्। मम आवयोः अस्माकं। मम आवयोः अस्माकं। सप्तमी विभक्ति मयि आवयोः अस्मासु। बेटा, ये हमने म शब्द रूप यानी अस्मद सर्वनाम शब्द रूप को पढ़ा। इसी की तरह हमारा युष्मद शब्द रूप बनेगा। युष्मद का अर्थ है तू। अब हम उसको भी एक बार पढ़ते हैं। प्रथमा विभक्ति त्वम, युवाम, यूयम। त्वम तुम, युवाम तुम दो, यूयम तुम सब। यानी त्वम का प्रयोग किसके लिए? एक वचन के लिए। युवाम का प्रयोग द्विवचन के लिए और यूयम का प्रयोग बहुवचन के लिए। अब मैं यानी अस्मद और तू तुस्मद, युष्मद।
द्वितीय विभक्ति त्वाम युवाम युष्मान। त्वाम युवाम युष्मान। त्वया युवाभ्याम युष्माभिः। त्वया युवाभ्याम युष्माभिः। चतुर्थी विभक्ति तुभ्यं युवाभ्याम युष्मभ्यं। त्वत् युवाभ्याम युष्मत्। त्वत् युवाभ्याम युष्मत्। षष्ठी विभक्ति त्व युवयोः युष्माकं। त्व युवयोः युष्माकं। सप्तमी विभक्ति त्वयि युवयोः युष्मासु। केवल बेटा यहाँ पर शब्दों का अंतर है। ऐसे ही जैसे वहाँ पर क्या था मत, और यहाँ पर पंचमी में क्या है त्वत। वहाँ पर क्या था मम, और यहाँ पे क्या है त्व। वहाँ पे क्या था मई, और यहाँ पे क्या है त्वयि, यानी त और म, म मैं और त तुम। यूयम का अर्थ क्या है तुम सब। तो यहाँ पर हमने अस्मद और युष्मद शब्दों का अध्ययन किया, शब्द रूपों को हमने पढ़ा। आज का आपका गृह कार्य है, आपको गृह कार्य में अस्मद व युष्मद शब्द रूप लिखना है व याद करना है। अब मैं आपको पाठ पाँच से संबंधित हमारा एक प्रश्न रह गया था, उसको करवाती हूँ। आइए। प्रश्न सात, नीचे लिखे गए पदों में से धातु और प्रत्यय अलग करके लिखिए। बच्चों, प्रत्यय का विषय आपको अच्छी प्रकार से समझ आ गया होगा क्योंकि प्रत्यय हमने अभी अभी पढ़े हैं। जिस प्रकार हमारे हिंदी भाषा में प्रत्यय होते हैं, उसी प्रकार हमारे Sanskrit भाषा में भी प्रत्यय होते हैं। अब यहाँ पर प्रश्न था हमारा, धातु और प्रत्यय अलग करके लिखिए। अब यहाँ पर कुछ पद दिए गए हैं, उन पदों में से आपको धातु और प्रत्यय को अलग लिखना है। अब दो प्रकार के मैंने प्रत्यय बताए थे कि एक प्रत्यय क्रियाओं के अंत में लगते हैं और दूसरे संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और अव्यय के अंत में लगते हैं। तो यहाँ पर क्या है गंतुम, यानी गम हमारी धातु है, धातु के अंत में लगे हैं तो ये क्या है तुमुन प्रत्यय का प्रयोग के लिए के अर्थ में होता है। गम धातु जाने के अर्थ में, जाने के लिए, गम जमा तुमुन अर्थात गम धातु तुमुन प्रत्यय। गम और गच्छ ये एक ही धातु है।
गच्छति गच्छतः गच्छन्ति, यानी लट लकार, लिट लकार में इसका प्रयोग गमिष्यति के रूप में होता है, लेकिन लट लकार, लोट लकार, लंग लकार और विधिलिंग में इसका प्रयोग गच्छ के रूप में किया जाता है। दृष्टुम दृश्य जमा तुमुन, देखने के लिए। दृश्य का अर्थ होता है देखना, तुमुन का अर्थ के लिए। करणीय क्री जमा अनियर, यहाँ पर निय प्रत्यय नहीं है, अनियर प्रत्यय है। बेटा ये Sanskrit के प्रत्यय हैं, ये केवल आपको क्या करना है, इसी प्रकार से दोहराने हैं। इनका जब हमारा आगे विषय होगा उसमें हम विस्तार पूर्वक इनका अध्ययन करेंगे। पातुम पा जमा तुमुन, अर्थात पा धातु तुमुन प्रत्यय, पातुम पीने के लिए। खादितुम खाद जमा तुमुन, खाने के लिए। कृत्वा क्री जमा कत्वा, कत्वा प्रत्यय का अर्थ होता है करके, यानी क्री जमा कत्वा करके, दृष्टवा देखकर, पीत्वा पीकर, पातुम पीने के लिए, खादित्वा खाकर, खादितुम खाने के लिए। अर्थात तुमुन प्रत्यय का जहाँ प्रयोग होगा उसका अर्थ के लिए के रूप में प्रयुक्त होगा और कत्वा प्रत्यय का अर्थ करके के अर्थ में प्रयोग होगा। बेटा अब हम जो आपको Assignment मैं दूंगी वह इस प्रकार से है। पाठ पाँच, प्रदत्त कार्य। मेरा पहला प्रश्न है, नीचे दिए गए शब्दों के अर्थ लिखिए। पहला प्रश्न है, नीचे दिए गए शब्दों के अर्थ लिखिए। ये पांच पाठ से संबंधित आपका प्रदत्त कार्य है जो आपको आज अपनी Sanskrit की उत्तर पुस्तिका में ही लिखना है। व्याधः, एकदा, खादिशयति, तदा, कुठार्यैः, लोमशिका, उपसृत्य, बाढ़म। प्रश्न एक, निम्नलिखित शब्दों के अर्थ लिखने हैं। ये शब्द आपके सामने दिए गए हैं, इन शब्दों के अर्थ आपको लिखने हैं। प्रश्न दो है, नीचे दिए गए गद्यांश को पढ़कर अनुवाद लिखिए। यहाँ पर मैंने गद्यांश दिया है, उस गद्यांश की आपको अनुवाद लिखना है, अर्थात इसकी हिंदी आपको अपनी पुस्तिका में लिखनी है। गद्यांश है हमारा, आसीत् कश्चित् चंचलो नाम व्याधः पक्षी मृगादीनां गृहणेन स्वीयां जीविकां निर्वाहयति स्म। एकदा सः वने जालं विस्तीर्य गृहम् आगतवान्। अन्यस्मिन् दिवसे प्रातःकाले यदा चञ्चलः वनं गतवान् तदा सः दृष्टवान् यत् तेन विस्तारिते जाले दौर्भाग्यात् एकः बद्धः आसीत्। यहाँ पर इस गद्यांश की आपको हिंदी लिखनी है। प्रश्न तीन है, नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर एक पद में लिखिए। व्याधस्य नाम किम आसीत्? शिकारी का नाम क्या था? चंचलः व्याघ्रम कुत्र दृष्टवान? चंचल ने बाघ को कहाँ देखा? कस्मै किमपि अकार्य न भवति? किसके लिए कोई भी कारण नहीं होता? प्रश्न चार है, नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर पूर्ण वाक्य में लिखिए। चंचलेन वने किम कृतम? चंचल ने वन में क्या किया? व्याघ्रस्य पिपासा कथम शांता अभवत्? बाघ की प्यास कैसे शांत हुई? जलम पीत्वा व्याघ्रः किम अवदत्? जल पीकर बाघ क्या बोला? प्रश्न पाँच है, नीचे लिखे वाक्य किसने किसको कहे? कल्याणम भवतु ते, तुम्हारा कल्याण हो, ये वाक्य किसने किसको कहा? जनाः मयि जलम स्नानम कुर्वन्ति, लोग मेरे जल में स्नान करते हैं, किसने किसको कहा? और बेटा ये Assignment आपको Sanskrit में ही करना है, अर्थात इसकी जो मैंने पूछा है कि नीचे लिखे वाक्य किसने किसको कहे, इसकी आपको हिंदी में उत्तर नहीं लिखने। कल्याणम भवतु ते, यहाँ पर आपको Sanskrit से Sanskrit में ही इनका उत्तर देना है। प्रश्न छः है, नीचे दिए गए रेखांकित पद का प्रश्न निर्माण कीजिए। व्याधः व्याघ्रम जालात बहिः निरसारयत। यहाँ पर जालात शब्द को रेखांकित किया है, जालात के स्थान पर आपको क Shabd Roop लिखना है, यानी किम का Shabd Roop जो आज मैंने अभी भी आपको करवाया है और जब मैंने व्याख्यान करवाया उस समय भी आपको अच्छी प्रकार से समझाया था। तो यहाँ पर यह कौन सी विभक्ति है और किम Shabd Roop की कौन सी विभक्ति का यहाँ पर प्रयोग होगा। चंचलः वृक्षम उपगम्यम उपगम्य अपृच्छत। अब वृक्षम शब्द को रेखांकित किया गया है, वृक्षम के स्थान पर आपको किम Shabd Roop को भरना है। फिर है व्याघ्रः लोमशिकायै निखिलाम कथाम निवेदयत। यहाँ पर लोमशिकायै को रेखांकित किया गया है, इसके स्थान पर आपको किम यानी स्त्रीलिंग Shabd Roop को भरना है। और विभक्ति का ध्यान रखना है कि कौन सी विभक्ति का प्रयोग हुआ है, जिस विभक्ति का प्रयोग हुआ है उसी विभक्ति के अनुरूप आपको इनका प्रश्न निर्माण करना है। प्रश्न सात है, निर्देश अनुसार उत्तर दीजिए। सह लोमशिकायै सर्वां कथां निवेदय तस्मिन् वाक्ये विशेषण पदम किम। यहाँ पर कथा किसने किसको सुनाई? इस वाक्य में विशेषण पद क्या है? वो पद आपको भरना है। अहम त्वत्कृते धर्मम आचरितवान, मैंने तुम्हारे लिए धर्म का आचरण किया। यहाँ पर मैं शब्द किसके लिए, यानी सर्वनाम शब्द का प्रयोग किसके लिए हुआ है? सर्वः स्वार्थ समीहते, सभी स्वार्थी होते हैं। इस वाक्य में कर्ता पद क्या है? प्यारे बच्चों, यह प्रदत्त कार्य आपको Sanskrit की उत्तर पुस्तिका में लिखना है और अस्मद व युष्मद Shabd Roop को भी आपको अपनी Sanskrit की उत्तर पुस्तिका में लिखना है। यह प्रदत्त कार्य आपको लिखना है, याद करना है। कल आपको इसका सॉल्यूशन Edquark पर मिल जाएगा, जहां पर मैं होमवर्क अपलोड करती हूं और इस Assignment को भी मैं Edquark के होमवर्क वाली साइट पे डाल दूंगी। उम्मीद है आपको हमारा आज का व्याख्यान अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा। मिलते हैं अपने अगले व्याख्यान में। धन्यवाद।